Welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Hindustan Aeronautics Limited HAL सरकारी कंपनी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2023। अब क्योंकि सरकारी कंपनी है इसलिए Permanent Job निकाली गई है, कोई कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब नहीं है। फ्रेशर्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यस, ऑल इंडिया एलिजिबल है। इन टोटल 185 वैकेंसी निकाली गई है, जो प्रीवियस ईयर के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है। अच्छी चीज़ है। सीटीसी प्रोवाइड कर रहे हैं 15 लाख पर एनम, बहुत बढ़िया सीटीसी है। और टेंशन मत लो, WITHOUT GATE SCORE SELECTION होगा, क्योंकि इनके ओर से रिटन टेस्ट रखा गया है, फिर इंटरव्यू होगा और आपको नौकरी मिलेगी। पोजीशन जो है वो है design trainee and management trainee, पर दुखद बात किसी एक पोस्ट के लिए ही आप अप्लाई कर सकते हो। भले आप दोनों में यहाँ पर सेटिस्फाई कर रहे हो, पर एक ही पोस्ट के लिए एलिजिबल हो। एंड यस, फाइनल ईयर वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। अक्सर उनका क्वेश्चन होता है, सर हमारे बारे में भी बताओ कि हम एलिजिबल है या नहीं, तो पीडीएफ में मेंशन किया गया है, you can apply also. और यहाँ पर B B tech multiple branches apply कर सकते हैं। अब वो कौन-कौन से ब्रांचेस है वो मैं पीडीएफ के अंदर ही बताऊंगा, क्योंकि एक बड़ी सी लंबी लिस्ट है। वैसे अभी तक अगर आप Job Updates community में नहीं जुड़े हो तो आपको Shrenik Jain- Study Simplified app की लिंक्स, uh, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कीजिएगा ऐप, विजिट कीजिएगा Job Updates community, ताकि आप जैसे ही सीरियस जॉब सीकर के साथ आप एक हेल्दी डिस्कशंस कर सको रिगार्डिंग दी टेस्ट सीरीज, कहाँ से प्रिपेयर कर रहे हो, teachers, courses, reviews, previous year paper, आप वहाँ पर मटीरियल्स भी शेयर कर सकते हो, कोई बुक्स आपके पास हो जाए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आप वहाँ पर कर सकते हो। एंड येस, इस कम्युनिटी में थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स हैं, तो आपको काफ़ी हेल्प होगा। चलिए अब यहाँ पर डाइव इन करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। HAL की ऑफिशियल वेबसाइट है। अगर आप इस वाले क्लिक here to view पर क्लिक करोगे तो फिर आपको ये रजिस्ट्रेशन पेज मिल जाएगा, जहां पर पीडीएफ भी दिया गया है, रजिस्टर करना है तो क्लिक here to apply का लिंक भी है। तो अगर मैं इंग्लिश वाले पर क्लिक करता हूँ तो ये रहा ऑफिशियल पीडीएफ। ये सेकेंड अगस्त को निकाला गया था और सेकेंड अगस्त को मैंने एक शॉर्ट नोटिफिकेशन के बारे में अपडेट भी दिया था। अब ये डिटेल नोटिफिकेशन है, जैसे वादा किया था उस वीडियो में, जैसे ही डिटेल नोटिफिकेशन आ जाती है मैं आपको तुरंत अपडेट कर दूंगा। तो देख सकते हो number of vacancies and reservations. तो सबसे पहले है डिज़ाइन ट्रेनी। डिज़ाइन ट्रेनी के अंदर एरोनॉटिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी यहाँ पर दी गई है, कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास है मैनेजमेंट ट्रेनिंग टेक्निकल की position, computer science, electrical, electronics, mechanical वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हो मैकेनिकल दोनों में है, इलेक्ट्रॉनिक्स दोनों में है, इलेक्ट्रिकल दोनों में है। तो अगर आप दोनों में एलिजिबल हो तो आप किसी एक पोस्ट के लिए ही अप्लाई कर सकते हो, आइदर एमटी या डीटी, ये आपको डिसाइड करना है। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर दिया गया है। चलिए अब यहाँ पर आगे बात करते हैं, प्रोडक्शन मेटलर्जी वालों के लिए भी अपॉर्चुनिटी है, तो नोट कीजिएगा। अब सिर्फ नाम को देख करके ये मत सोचना अरे सर मेरे तो ब्रांच का नाम नहीं है तो मैं एलिजिबल नहीं हूँ।
अलाइड ब्रांचेस भी नीचे दे रखे हैं, इसलिए एलिजिबल ब्रांचेस की लिस्ट लंबी हो जाती है और इसलिए मैंने स्टार्ट में नहीं बताया था। चलिए अब अब बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो that qualification required B B tech या डिप्लोमा प्लस डिग्री अगर आपने किया है। डिज़ाइन ट्रेनिंग में एरोनॉटिकल जब कहा गया था तो एरोनॉटिकल एरोस्पेस अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के अंदर इलेक्ट्रिकल या electrical and electronics, electrical and instrumentation apply कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर इतने सारे ब्रांचेस एलिजिबल है, मैकेनिकल के अंदर इतने सारे ब्रांचेस एलिजिबल है। सिमिलरली इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे ऊपर कहा था सेम यहाँ पर है, मैकेनिकल ऊपर जैसे कहा था सेम यहाँ पर भी है। फिर प्रोडक्शन जो है इसके लिए इतने सारे ब्रांचेस एलिजिबल है। और फिर आप देख सकते हो प्रोडक्शन के लिए ये भी ब्रांचेस एलिजिबल है। कंप्यूटर साइंस वालों के लिए इतने सारे ब्रांचेस एलिजिबल किए गए हैं, मेटलर्जी वालों के लिए इतने ब्रांचेस एलिजिबल किए गए हैं। ठीक है जी, तो मुझे लगता है ये सारी चीज़ क्लियर है। सर इन ब्रांचेस में मैं नहीं आता हूँ, मैं डिफरेंट ब्रांच में आता हूँ, then you are not eligible to apply. चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर परसेंटेज कितना चाहिए, अनरिजर्व ओबीसी, एनसीएल, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए सत्तर परसेंट चाहिए, जो काफ़ी काफ़ी हाई है। सिर्फ इसी सरकारी कंपनी में इतना मांगा गया है। जनरली सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव परसेंट होता है, बट यहाँ पर आप देख सकते हो सेवेंटी परसेंट मांगा गया है। S C S T P W D वालों के लिए सिक्सटी परसेंट रखा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर फाइनल ईयर वाले बच्चे बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, दिया गया है यहाँ पर। एंड डिप्लोमा प्लस डिग्री अगर आपने किया है then you are also eligible. Upper age limit twenty eight years है for U R and E W S special categories में आते हो तो रिलैक्सेशन मिल जाता है, जो चीज़ यहाँ पर दे रखी है। एप्लीकेशन फ़ीस ठीक ठाक रखी गई है पाँच सौ रुपये, क्योंकि इंक्लूसिव जीएसटी है, अक्सर हज़ार रुपये तक चले जाती है एप्लीकेशन फ़ीस, तो यहाँ पर ठीक ही रखा गया है। S C S T P W D internal candidates को कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं पे करनी है, एग्जेम्प्टेड है। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है यहाँ पर आप देख सकते हो डिटेल में दिया गया है, पीडीएफ क्या चाहिए, उसका साइज़ क्या होना चाहिए, सारा कुछ यहाँ पर फॉर्मेटिंग दिया गया है, तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। आज अप्लाई कर देना, सेकेंड अगस्त से स्टार्ट हो गया था, ट्वेंटी सेकेंड अगस्त ये डेट बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके बाद ये अपॉर्चुनिटी चली जाएगी। चलिए इसके अलावा अगर बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस बहुत सिंपल सा रखा गया है, ऑनलाइन एग्जाम प्लस इंटरव्यू और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ऑनलाइन एग्जाम के अंदर क्या चीज़ें हैं, सीबीटी एग्जाम होगा जिसके अंदर थ्री पार्ट में चीज़ें बटी हुई है, एमसीक्यू है, दो घंटा एंड हाफ आवर आपको दिया जाएगा, जहां पर पहला पार्ट है twenty MCQ for general awareness, second part है चालीस MCQ for English and reasoning, third part है आपका कोर जो है हंड्रेड एमसीक्यू वाला। Test can be taken in Hindi या फिर इंग्लिश, ये आपके ऊपर चॉइस है, तो अच्छी चीज़ है। चलिए इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर मेडिकल स्टैंडर्ड्स भी चेक किया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी एक एग्जाम ही होता है। फिर सर्विस बॉन्ड रहेगा जिसके बारे में जिक्र किया गया है। पे एंड इमोल्यूमेंट्स के बारे में बेसिक पे फोर्टी थाउजेंड है, फिर आपको जब एब्जॉर्प्शन मिल जाता है, D H R A perks allowances, P, P R P, बहुत सारी चीज़ है, है ना, जो आपको यहाँ पर मिल जाती है, इसलिए आपकी सी टी सी बढ़ जाती है। जनरल यहाँ पर कंडीशन के अंदर जो मैंने कहा था कि किसी एक पोस्ट के लिए ही आप अप्लाई कर सकते हो, दोनों के लिए भर भी दिया ना तो रिजेक्शन हो जाएगा लेटेस्ट वाले का।
चलिए, इसके अलावा अगर बात करें तो इतनी सी चीज़ें, एक टेंटेटिव डेट दिया गया है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बारे में, डाउनलोड ई एडमिट कार्ड के बारे में, फिर एग्जामिनेशन कब एक्सपेक्ट कर सकते हो, इंटरव्यू कब एक्सपेक्ट कर सकते हो, आपको यहाँ पर नौकरी कब मिलेगी, तो ये सारा कुछ यहाँ पर दिया गया है। तो मुझे लगता है सारी चीज़ क्लियर है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। Meet in the next video. Up till then take care, bye bye for now, see ya, bye.